हलो बच्चो नीटवत कनू में आपका स्वागत है होपफुली आपको पुराने सारे लेक्चर समझा रहे होंगे हम सेल के अल्मोस्ट एंडिंग पर हैं और मैं ये उमीद करती हूँ कि आपको एक-एक टॉपिक क्लियरली समझा रहोगा आपको कॉंसेप्ट समझा रहे होगा और आपके कुश्चिन सारे के सारे लग रहे होगा अभी तक अगर किसी भी चीज में आपको दिक्कत है कोई भी चीज ऐसी जो आपको नहीं समझा ही है या आपने कोई भी लेक्चर मिस्स कर दिया है तो आप पीछे जाके देख सकते हैं, कमेंट्स में मुझे बता सकते हैं और टेलीग्राम, इंस्टाग्राम पर मुझे जॉइन कर सकते हैं आगे हम आज क्या देखने वाले हैं? आगे हम देखने वाले हैं आज यह हमने देख लिया था हम देखने वाले हैं cytoskeleton हम आज का lecture अपना शुरू करें है cytoskeleton से हमने अभी तक क्या-क्या देख लिया है cell theory देख लिया है overview देख लिया है procaryotic, eucaryotic cell देख लिया है cell wall देख लिया है, cell membrane देख लिया है ribosome देख लिया है mitochondria, vikual, plastid अभी हम किस से शुरू करें cytoskeleton साइटो स्केलेटन साइटो स्केलेटन का मतलब भी क्या होगा स्केलेटन का मतलब होता है फ्रेमवर्क जो भी सेल को एक फ्रेमवर्क प्रोवाइट कर रहा है वो बोलते हम साइटो स्केलेटल साइटो स्केलेटल सिस्टम वो पार्ट जो एक cell को framework प्रोवाइड करेंगे, shape प्रोवाइड करेंगे वो सब किसके अंडर आते हैं? cytoskeletal के अंडर क्या होगा ये? cytoskeletal क्या रहेगा? ये है एक framework framework of cell कैसा framework? structural framework structural framework of cell दिखी रहाओगा an elaborate network of filamentous proteinaceous structure consists of microtubule, microfilament and intermediate filaments किस-किस से बना हुआ है ये? पहली बात तो ये filamentitious है filamentitious मतला filament-like structure से बना है दूसरा proteinaceous है filament protein से बना है वो filament protein किस-किस फॉर्म में हो सकते है microtubules, microfilament, intermediate filament that means कि इन्होंने क्या बताया है? कि जो हमारा cytoskeletal system है वो तीन पार्ट में divided, तीन चीज़े उसमें होती है देखते हैं क्या क्या चीज़े प्रिजेंट होती है अब देखते हैं cytoskeleton के बार में cytoskeleton cytoskeleton किस-किस क्या-क्या इसमें प्रिजेंट होता है सबसे पहले microtubule microtubule फिर microphilament microtubule, microfilament इसके अलावा आपके पास क्या उता है intermediate filament microtubule किस प्रोटीन का बना है microtubule बना है माइक्रो फिलामेंट किस से बना है microtubule किस से बना है माइक्रो फिलामेंट का बना है आपका एक्टिन प्रोटीन से किस से एक्टिन प्रोटीन से जो intermediate filament होता है ये इन दोनों के बीच में प्रेजेंट होता है इन दोनों विलामेंट के बीच में जो प्रेजन होताए विलामेंट के बीच में जो प्रेजन होता अपिलामेंट इसे हम बोलता है superintendent मेलेची में घ्रपिलेन का साइच कहें गिदनारहेगा मास्थ filament का size किता रहेगा आपका ये रहेगा आपका 6 to 7 nanometer intermediate filament जब इन दोनों के बीच का रहेगा कुछ तो क्या रहेगा इसका size 8 to 12 nanometer 8 to 12 nanometer जो microtubule होते हैं ये होते हैं thick size ये थिक होते हैं ये thin होते हैं comparatively microtubule ही cilia and flagella बनाते हैं cilia और flagella की formation होती है कहां से होगी पता रखना है किससे microtubule से microtubule किससे बने टुबलेन प्रोटीन से इसका मदलब cilia और flagella किससे बने हैं हमारे टुबलेन प्रोटीन से ठीक हैं आते हैं microfilament पे माइक्रो फिलामेंट थिन होते हैं और कहां पर पाए जाते हैं मसल्स में कहां पर पाए जाते हैं मसल्स में अब इनके functions की बात करते हैं माइक्रो टिबीट का क्या function रहेगा यह प्रोवाइड करता है cell shape की maintenance cell shape maintenance दूसरा function होते है इसका cell mortality के लिए ठीक है उसके बाद इसका होता है chromosome moment के लिए chromosome moment जतना भी cell में chromosomal moment होता है वो सब कौन देखता है microtibule ठीक है उसके बाद इसमें spindle spindle fiber formation spindle fiber formation भी कौन देखता है आपका microtibule और इसके अलावा इसका जो function होता है वो होता है orginally orginally movement कोई भी orginally कहां move करी है वो सब कौन देखता है आपका microtibule ठीक है अब आते micro filament के पास micro filament का क्या function होगा याद रखना है यह जो तीनो ही filament है इनका जो common function होता है maintenance of cell shape तीनो ही cell shape को maintain करने के काम आते हैं तो इसका भी पहला function तो same ही रहेगा maintenance of cell shape ठीक है उसके बाद दूसरा इसका आता है change in shape change in cell shape किसी भी type का changes आएगा cell में उसकी shape में किसकी वज़े से आएगा micro filament की वज़े से और cell motility में cell motility में help करता है अब आते हैं intermediate filament intermediate filament क्या कहेगा मैंने क्या बताया अब तीनो ही क्या करेंगे maintenance of cell shape तो maintenance of cell shape maintenance of cell shape के अलावा यह क्या करेगा यह बीच में present होता है यह दोनों चीज़ को hold करने का काम करता है बीच में क्या होता है nucleus तो यह क्या करेगा आपका anchor of nucleus यह होगे इसके सारे आपके functions micro filament micro tubule और intermediate filament अब हम देखते हैं NCRT क्या लिक्तिया में पास NCRT क्या लिक्तिया में पास an elaborate network of filamentous proteinous structure consisting of micro tubules microfilaments and intermediate filaments present in the cytoplasm is collectively referred to as cytoskeleton the cytoskeleton in a cell are involved in many functions such as mechanical support, motility, maintenance of shape of the cell यह हमने तीनों के अलग-अलग function देख लिये हैं cytoskeleton के बाद हम आते हैं cilia and flagella पर किस पर आते हैं? cilia और flagella पर पहली बात तो यह cell membrane की hair-like growth होते हैं hair-like enveloped growth membranous growth यह membranous organally नहीं है यह growth है cell membrane की चीक है? cilia and flagella are hair-like outgrowth of cell membrane मतलब की इनके पास क्या है? plasma membrane है they have plasma membrane चीक है? दूसरी बात जो cilia होंगे cilia बहुत सारे एक बेक्टिया में कहीं सारे एक cell में कहीं सारे cilia हो सकता है many many number लेकिन flagella एक या दो किते flagella होते हैं? एक या दो depending कि कौन सा cell है छर्ड़िया इसके अलावा जो cilia है cilia ऐसे ऐसे और जो चपो चलायते खना ऐसे चपो चलाने जैसा काम करता है flagella ऐसे dip-like movement ऐसे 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 वाला moment करता है उसके बार जो cilia है cilia क्या करता है? overall जो cell के अंदर material है ऐसे से करें ना उसकी मूमेंट करा रहा है उस पूरे माटीरियल की फ्लेजला ऐसे जादा एनरजी के साथ लंबा है जादा एनरजी के साथ मूव कर रहा है तो पूरे सेल की मूमेंट करा रहा है ओवरॉल जितना सेल उसकी मूमेंट करा रहा है चीक है सीलिया और फ्लेजला मे में मुमें में हेलप करता है और जो फ्लेजिला होता वो आपका ओवराल वेल्वाल सेल की मुमें में हेलप करता है Cylia's small structure work like ore causing the movement of either the cell or the surrounding fluid फ्लेजिला are comparatively longer responsible for cell movement The prokaryotic bacteria also possess flagella but these are structurally different from that of eukaryotic flagella मतलब prokaryotic bacteria भी flagella possess कर सकता है अगर आपको याद होगा तो मैंने पीछे बताया था कि eukaryotic flagella किससे बना होता है आपका tubulin protein से, किससे tubulin protein, tubulin protein का बना है ये flagella, मतलब क्या है ये, microtubule, किसका है ये part, microtubule, जो आपका prokaryotic flagella है, वो किस protein से बना है आपका flagellin protein, इससे flagellin protein, चलो, the electron microscope study of a cilia of flagella show that they are covered with plasma membrane, जब वो plasma membrane की ही outgrowth है, तो मतलब plasma membrane से ही covered होगी, ये हमें microscope में पता चला, their core is called the exoneme, जो बीच में उनका core होता है, ये अगर ये cilia है, ये cilia, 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 flagella, flagella, ये अगर है, ठीक है, तो बीच में एक point इसका होगा, exoneme, जो eukaryotic flagella होता है, वो किसका बना होता है, microtubule का, tubulin protein का, ठीक है, जो इसका arrangement होता है, ये कुछ ऐसा होता है, ये आपका cell membrane है, ठीक है, ये आपका cell membrane है, plasma membrane, ये आपका कुछ ऐसा होता है, ये दो आपके center में है, ये आपका exoneme में, क्या है ये, exoneme, ठीक है, ये आप उसमें connected होता है, ये आपका central sheet होता है, central covering है, central part को cover कर रहा है, तो इसका नाम क्या होगा, central sheet, side में, एक, दो, ती, चार, पांच, छे, सार, पांच, नौर spokes होता है, ठीक है, जिन्हें हम कहते है, radial spokes, क्या कहते हैं, radial spokes, इन से attach होता है, doublet में, आपके, microtubules, ऐसे, ये microtubules है, जो आपके बाहर की तरफ है, ये होजाएंगे peripheral microtubules, ये बाहर की तरफ हैना, होजाएंगे, peripheral microtubules, microtubules, जो ये आपके अंदर की तरफ है, ये, ये होजाएंगे, central microtubule, central microtubule, ये जो एक microtubule है, दूसरे से ऐसे जुड़ावा होता है, ये, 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 जो ये, जो जोड़ना है, इस पार्ट को क्या कहते हैं, inter dublet bridge, दो dublet के बीच में, bridge बनाया न, तो ये क्या होजाएंगा, inter dublet bridge, चिक है, चलो, ये आपको देख लिया, आपने microtubule का structure, ये आपके internal structure है, इसका, सीलिया का, ये फ्लेजला है, इसको ऐसे कांट देंगे, तो इसका ऐसे वाला structure है, ये, ये structure ऐसे शो हो रहा है, चिक है, चलो, possess a number of microtubules running parallel to the longer axis, the exonim usually have 9 doublets of radially arranged peripheral microtubules and pair of centrally located microtubules, मतलब क्या arrangement इसका 9 तो बाहर है, दो अंदर न 9 plus 2 arrangement है, आपके सीलिया फ्लेजला में, microtubules का arrangement कैसा 9 plus 2, Such an arrangement of exonimal microtubules is referred to as 9 plus 2 array, the central tubules are connected by bridge and is also enclosed by central seat, which is connected to one of the tubule of each peripheral doublet by a radial spoke, these are 9 radial spokes, the peripheral doublets are also interconnected by linkers, बोट इस सीलिया फ्लेजला इमर्ज फ्लेजला इमर्ज फ्लेजला इमर्ज फ्लेजला इमर्च्टर काल बेसल बोडी, जो आपका ये important नहीं है, कुन सी? ये, इससे कुश्चन आयाता, जितना भी सीलिया फ्लेजला है, उसका origin कैसे है, उसका origin है बेसल बोडी, सेंट्रियोल लाइक बेसल बोडी, सेंट्रियोल की जैसा ही एक structure होता है, बेसल बोडी होती है, जो कि क्या बनाता है आपका सीलिया और फ्लेजला इस बेसल बॉडी का जो अरेंजमेंट होता है वो होता है नाइन प्लस दीरो एरे होता है बेसल बॉडी का नाइन प्लस दीरो इससे उत्पन हो रहा है क्या उत्पन हो रहा है सीलिया फ्लेजला उसका रहेगा नाइन प्लस द इसी के साथ आपका ये वाला portion खतम हो रहा है जो आपका centriol है centriol like structure से तो उत्पान हो रहा है सीलिया सीलिया और phlegelar के पास plasma membrane होती है बट ये जो centriol होता है centriol के पास plasma membrane नहीं होती है centriol is not covered by plasma membrane आप लिख सकते है centriol is not covered by plasma membrane ठीक है इसका diagram देख लेते हैं अभी मैंने आपको इडिटेल में समझाया था diagram ये आप देख रहा होंगे दो central microtibule ये दो peripheral microtibule ये इसके radial spokes हैं ठीक है ये आप इसके linkers हैं ये जो आपस में जोड रहे हैं ये inter dublet bridge है ये inter dublet bridge ये central sheet है ये radial spoke आपने देख लिया ये आपका क्या इट कौन सा diagram है है ये आपका cilia और flagella का microtibule diagram है इसी के साथ आपका cilia और flagella खतम होता है अगला आते हैं centrosome and centriole centrosome और centriole centrosome और centriole बहुत अच्छे से समझना है बहुत important topic है अगर ये आपको समझ आ गया centrosome कैसे है कैसे बना है तो आगे आपको easy हो जाएगा समझने में आगे जाओ arrangement आने वाली है वो आपके लिए easy हो जाएगी ठीक है पढ़ते हैं centrosome is an ordinarily usually containing two cylindrical structure called centrioles कैसे ये क्या कहना चाहरा है two cylindrical एक ये cylinder एक ये cylinder ऐसे दो cylindrical structure जीने हम क्या बोल रहे हैं centrioles क्या बना रहे हैं दोनों मिलके centrosome centrosome मतलब two centrioles equals to one centrosome दो centrioles मिलके एक centrosome फॉर्म करते हैं ये कैसा moment दिख रहे आपको कैसा structure फील हो रहा है cart like wheel cart ऐसे होता ना पईया ऐसे बीच वाला ऐसे होता है फिर ऐसे होता है पईये की तरह cart की तरह structure दिख रहा ना तो ये आपका cart wheel की तरह structure फॉर्म करते है they are surrounded by amorphous paricentriolar material both the centrioles in a centrosome like perpendicular to each other in which each organization looks like cart wheel ये आपको समझा दिया क्या कह रही है अब हम देखेंगे centriole का structure कैसा होता है इसमें बीच में कुछ नहीं होता है ये खाली होता है सिर्फ एक exonim है खाली exonim इससे आपकी 9 rays निकलती है 9 निकल गी हर एक spoke से हर एक radial spoke से तीन microtubule निकलती है तीन peripheral microtubule कैसे 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 2, 3 1, 2, 3 ये आपकी peripheral microtubule A, B, C A, B, C A, B, C ऐसे सारे में होगा इस वाले का C इधर वाले के A से जोईन होगा इस वाले का C इधर वाले के A से इस वाले का C इधर वाले के A से ऐसे ये सारे जोईन होते रहेंगे तो इनको क्या वोलेंगे AC Linkers क्या वोलेंगे AC Linkers ये आपका क्या है Central Microtibule Microtibule ये क्या है आपका Peripheral Peripheral Microtibule चीक है आपका ये हो गया CA Linkers सौरी ये मैंने गलत कर दिया है ये क्या होगा CA Linkers C से A join हो रहा है तो CA Linkers AC गर्मी की वज़े से न मेरे को AC याद आ रहा है CA Linkers ठीक है ये आपको दिख रहा है Cartwheel like structure ये है आपका Centrosome का structure ये Centrosome का structure हो गया इससे क्या है ये है आपका Centrosome का structure कुछ चीजें है इसमें जैसे इनके पास Membrane नहीं होती चीजें है दे लैक Membrane कैसे होते हैं ये Pericentriolar material होते हैं Pericentriolar space beach में space में पड़े वे होते हैं और सिर्फ और सिर्फ Animal cell में मिलते हैं किसमें मिलते हैं Animal cell में Keval और Keval Animal cell में मिलते हैं Centriol पीछे भी आपको बताया था पढ़ते हैं They are made up of 9 evenly spaced peripheral fibril of tubulin protein Each of the peripheral fibril is a triplet ये देखा आपने triplet है The adjacent triplet is The central part of proximal region of the central is also proteinaceous called the hub Central part मतलब ये इसमें भी protein भ़रा होता है माना इसमें Microtubule है ही नहीं Central Microtubule से भेए इसमें फिर भी protein भ़रा होगा जिसे हम बोलते हैं हब Which is connected with tribules of the peripheral triplet by radial spoke ये देखा रेक्ली radial spoke से अटाच है Made of protein The central form the basal body of cilia and flagella and spindle fiber that gave rise to spindle apparatus during cell division in animal cell ये क्या है basal body of cilia and flagella flagella और cilia किससे central like basal body से बने होते हैं हमने basal body का arrangement क्या देखा था 9 प्लस 0 तो मतलब central का arrangement क्या होगा 9 प्लस 0 इसी के साथ आपका ये पार्ट खतम होता है आज के लिए हम इतना ही करेंगे इससे आगे इससे आगे इस चाप्टर में से फिए न्यूटियस रहिए ठीक है कल के lecture में आपका कल के lecture में आपका ये चाप्टर खतम हो जाएगा जिसने भी पुरानी वीडियो नहीं देखी है पुराने lectures नहीं अटेंड किया है वो अटेंड कर सकता है जाके अगर वीडियो पसंद आई हो तो आप like कर सकते हैं, share कर सकते, comment कर सकते हैं अपने दोस्तों को भी बताएए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना लिंक डिस्क्रिप्शन में दिये हैं प्लीज डू, like, share and comment कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ तिल दिन, thank you so much for attending the session TIN Lounge